Hello everyone, once again welcome to my channel let's colour green. आज के इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि snake plant की repotting कब, कैसे और repotting करने के बाद इसकी केयर कैसे करनी चाहिए। snake plant को रिपोर्ट करने का बेस्ट टाइम है सर्दियाँ जाने के बाद और गर्मियाँ शुरू होने से पहले, ताकि रिपोर्ट करने के बाद ये अपनी नई ग्रोथ जल्दी से शुरू कर दे। पौधे को रिपोर्ट करने से पहले हमें एक ख़ास चीज़ का जो ध्यान रखना है वो ये है कि हमें पहले पौधे को अच्छे से पानी दे देना है और छः घंटे तक इसे बिल्कुल टच नहीं करना है, ताकि इसकी जो सॉइल है वो एकदम सॉफ्ट हो जाए और जब आप इनके रूट्स को निकालें पॉट में से तो वो ज़्यादा डैमेज ना हो। और अब देखिए सॉइल नरम होने के कारण मैं अब प्लांट को पॉट से आराम से धीरे-धीरे बाहर निकाल पा रही हूँ और इसकी रूट्स अब ज़्यादा डैमेज भी नहीं होगी। ये snake plant मेरे 10 इंच के गमले में लगा हुआ था और अब आप देख रहे हो कि इसमें बहुत ज़्यादा रूट बाउंड हो गई है और बहुत ज़्यादा नए shoots आए हुए हैं। तो अब हम इनमें से कुछ ही shoots को रिपोर्ट करेंगे, बाकी को हम डिस्कार्ड कर देंगे या किसी और जगह पे लगा देंगे। तो अब रिपोर्ट करते वक्त हमें उन पौधों को या उन shoots को चूज़ करना है जिनकी रूट्स अच्छे से डेवलप हो गई हैं, या मतलब आप देख सकते हो कि कुछ shoots की रूट्स एकदम मोटी है, तो हम उन shoots को आराम से दूसरे गमले में रिपोर्ट कर सकते हैं, जिससे कि उनका डैमेज होने का या मरने का चांस कम होता है। अब इन shoots में से दो या तीन हेल्दी shoots हम चूज़ कर लेंगे और इनकी जो एक्सेस रूट्स है उसे ट्रिम कर देंगे। बस जो मेन रूट है, जो मोटा वाला हिस्सा है रूट का, वो हम रखेंगे। ये देखिए, ये एक शूट मैंने चूज़ कर लिया है रिपोर्ट के लिए। अब हम repotting के लिए गमला तैयार कर लेंगे। snake plant 10 इंच या, या उससे बड़े गमले में आराम से लग जाता है। तो पॉट तैयार करने के लिए मैंने ये 10 इंच का गमला ले लिया है और इसमें मैंने बस नॉर्मल गार्डन सॉइल और एक मुट्ठी वर्मी कंपोस्ट दे दी है। नीम खली ऑप्शनल है, आप चाहे तो दे सकते हैं या आप इसे स्किप कर सकते हैं। अब गमले को मैंने आधा मिट्टी से भर लिया है और अब जो हेल्दी shoots है वो मैं इसमें अच्छे से प्लेस कर दूंगी और फिर उसे ऊपर से और मिट्टी से कवर कर दूंगी। गमले में अच्छे से मिट्टी भरने के बाद हम इसमें पानी दे देंगे और इसमें हमें अच्छे से पानी देना है ताकि इसकी मिट्टी जो है वो सेटल हो जाए और जो इसके shoots है जो अभी हमने नए लगाए हैं वो अपनी जगह से हिले नहीं। और उसके बाद हमें वाटरिंग तभी देनी है जब इसकी ऊपर की जो टॉप लेयर है वो एकदम ड्राई हो जाए।
रिपोर्ट करने के बाद हमें गमले को छाँव में या जहाँ कम धूप आती हो वहाँ रखना है, जब तक कि इसमें नई ग्रोथ या नए shoots ना दिखाई दें। इस वीडियो में इतना ही। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताइए, और अगर ऐसा कोई प्लांट है जिसके बारे में आपको जानकारी चाहिए तो वो भी हमें बताइए। और ऐसे ही कुछ अच्छी इन्फॉर्मेशन के लिए मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.